Hello friends, welcome back to my channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए अनुपमा स्टाइल keto burger की रेसिपी लाई हूँ। ये बर्गर आजकल बहुत ही ट्रेंड कर रहा है। ये टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। keto burger बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं और इन्हें मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची, थोड़ा सा गाजर कद्दूकस किया हुआ, एक प्याज बारीक कटा हुआ और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसकी टिक्की बनाएंगे। इसके लिए मैंने हाथों में हल्का सा तेल लगा लिया है। अब इसी मिश्रण में से एक चम्मच मिश्रण हम हाथों में ले लेंगे। इसकी एक छोटी सी बॉल बना लेंगे और दोनों हाथों की मदद से फ्लैट करते हुए इसकी एक टिक्की बना लेंगे। ये देखिए, इसी तरीके से हम सारी टिक्की बना लेंगे। ये हमने टिक्की बनाकर तैयार कर ली है। अब हम इन्हें तवे पर सेक लेंगे। ये देखिए, गैस पर मैंने एक पैन रख दिया है। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा बटर डाल देंगे और बटर को अच्छे तरीके से फैला लेंगे। इसके बाद हम इसमें एक एक करके टिक्कियाँ रख देंगे। ये आप देख सकते हैं, सारी टिक्कियाँ मैंने तवे पर रख दी है। अब हम इन्हें अच्छे से नीचे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेंगे। जब ये एक तरफ से अच्छे से सेक जाएंगी, हम इन्हें स्पैचुला की मदद से इस तरीके से पलटी कर देंगे। अगर आप चाहे तो चिमटे की मदद से भी आसानी से इसे पलटी कर सकते हैं। इसी तरीके से सारी टिक्कियों को मैंने पलटी कर दिया है। अब हम इन्हें दूसरी तरफ से भी क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं, ये हमारी टिक्की अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। मैंने इन्हें एक थाली में निकाल लिया है। उसी तवे पर थोड़ा सा बटर मैंने फिर से डाल लिया है। बटर को हमें फिर से अच्छे तरीके से फैला लेना है। अब हम इसके ऊपर पनीर के स्लाइसेस रख देंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर पनीर के स्लाइसेस रख दिए हैं। अब हम इन्हें भी एक तरफ से अच्छे से गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। जब ये अच्छे से सिक जाएंगे, हम इन्हें चिमटे की मदद से पलटी कर देंगे। इसी तरीके से दूसरे साइड में भी हमें अच्छे से सेक लेना है। ये देखिए, दूसरे साइड से भी ये बहुत ही अच्छे तरीके से सिक चुके हैं। जब ये अच्छे से सिक जाएंगे, हम इन्हें भी एक प्लेट में निकाल लेंगे।
अब हम इसी पैन के ऊपर हम जो burger बनाने के लिए सब्जियों के स्लाइसेस इस्तेमाल करने वाले हैं, इन्हें भी रख देंगे। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, अगर आप इन्हें नहीं सेकना चाहते तो आप इन्हें कच्चा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें इन्हें ज़्यादा नहीं सेकना है, बस एक से दो मिनट के लिए हमें इन्हें सेक लेना है। तो keto burger बनाने के लिए हमारी सब्जियां भी तैयार है, ये हमने टिक्कियां भी तैयार कर ली हैं और पनीर को भी फ्राई कर लिया है। तो चलिए keto burger बना लेते हैं। keto burger बनाने के लिए हमें बन की ज़रूरत नहीं है। पत्ता गोभी का हम एक बड़ा सा पत्ता निकाल कर ले लेंगे और इसी में हम keto burger बनाएंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक चम्मच मेयोनीज़ लिया है। मेयोनीज़ हमें पत्ते के ऊपर इस तरीके से लगा लेना है। इसके ऊपर हम एक आलू की टिक्की रख देंगे। इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा मस्टर्ड सॉस लगाऊंगी, अगर आपको पसंद है तभी आप इसे लगाइएगा। इसके ऊपर हम एक टमाटर की स्लाइस रख देंगे, दो ककड़ी की स्लाइस रख देंगे, एक प्याज की स्लाइस रख देंगे। इसी के ऊपर हम एक शिमला मिर्ची भी रख देंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑरिगेनो और इसे ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला। इसके ऊपर एक पनीर की स्लाइस रख देंगे। इसके ऊपर एक चम्मच मेयोनीज़ और लगा लेंगे। एक आलू की टिक्की और रख देंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा मस्टर्ड सॉस। आखिरी में हम इसके ऊपर रखेंगे ग्रेट किया हुआ चीज़। अब हम इसे गोभी के पत्ते से इस तरीके से बंद कर देंगे। इसी तरीके से एक burger मैंने और बना लिया है। इसके ऊपर भी आखिरी में मैं रखूँगी ग्रेट किया हुआ चीज़। इसे भी पत्ते से अच्छे से बंद कर लेंगे। अब हम इन्हें बेक कर लेंगे। अगर आप चाहें तो तवे पर भी इन्हें दोनों तरफ से दो-दो मिनट तक सेक सकते हैं। मैंने इन्हें बेक कर लिया है और ये हमारे keto burger बनकर तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये टेस्टी होने के साथ-साथ हेल्दी भी है। ये देखिए, ये कितने टेम्पटिंग हमारे burger दिख रहे हैं। आजकल ये burger बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.